सुपरस्टार Salman Khan की दबंग सीरीज को बॉलीवुड कल्ट फिल्मों में क्यों शामिल किया गया है? आखिरकार Salman Khan ने Dabangg 3 को लेकर क्या कहा जिससे पूरा बॉलीवुड आश्चर्यचकित रह गया? आपका स्वागत करते हैं Bollygrad के गलियारे में। दबंग फिल्म 2010 में रिलीज हुई थी और इस फिल्म का बजट रखा गया था 42 करोड़ रुपए और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर 215 करोड़ रुपए का बिजनेस किया था और इस फिल्म को डायरेक्ट किया था अभिनव कश्यप ने। और इसी फिल्म की सीरीज यानी कि Dabangg 2 वो 2012 में आई थी और इस फिल्म का बजट रखा गया था 80 करोड़ रुपए और इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस पर ताबड़तोड़ बिजनेस किया था दो सौ उनचास करोड़ रुपए का। सबसे पहले हम बात करते हैं दबंग के बारे में। दबंग में काम करने वाले कलाकार थे Salman Khan, Sonakshi Sinha, सोनू सूद और विनोद खन्ना। ये सारे जो कलाकार थे अपने आप में बेहतरीन कलाकार थे। विनोद खन्ना के बारे में तो कुछ कहने की बात ही नहीं, क्योंकि विनोद खन्ना अपने जमाने के बहुत बड़े स्टार रह चुके हैं। लेकिन जो बात सबसे बड़ी है इसमें वो है Sonakshi Sinha. Sonakshi Sinha को Salman Khan ने कैसे प्रेजेंट किया कि वो पहले ही फिल्म से सुपरस्टार बन गई। एक प्रकार से कहा जा सकता है कि Salman Khan Sonakshi Sinha के लिए गॉड के रूप में आए। और Sonakshi Sinha के बारे में यह भी कहा जा सकता है कि वो शत्रुघ्न सिन्हा की बेटी थी, इसलिए उन्हें किसी नाम की जरूरत नहीं थी, उनका नाम पहले से ही मार्केट में था, क्योंकि शत्रुघ्न सिन्हा का नाम बॉलीवुड में बहुत ही इज्जत से लिया जाता है, क्योंकि उन्होंने अपनी अदाकारी से बॉलीवुड पे एक प्रकार से एक ऐसी छाप छोड़ी है जो कि लोग आज भी उन्हें याद करते हैं। आइए हम बात करते हैं कि Salman Khan की दबंग सीरीज आखिरकार क्यों सुपरहिट हो जाती है। अभी तक दबंग सीरीज की दो फिल्में आई हैं और तीसरी फिल्म बनने की तैयारी चल रही है। पहली फिल्म थी दबंग। दबंग की जो कहानी है वो एक प्रकार से चोर पुलिस की कहानी है, लेकिन Dabangg 3 को दिखाने का जो तरीका है उस फिल्म के डायलेक्ट्स यानी कि उस फिल्म में जो भाषा प्रयोग की गई है, उस फिल्म की भाषा थी अवधी। और एक प्रकार से देखा जाए तो हमारे देश में 5 राज्यों में हिंदी बोली जाती है, जहां पर अवधी का प्रभाव स्पष्ट रूप से देखा जा सकता है।
जिस प्रकार से हम कह सकते हैं कि आपका हनुमान चालीसा अवधी भाषा में है, अवधी भाषा में होने के कारण ही हनुमान चालीसा लोगों के मन में बसा हुआ है। और इसीलिए Salman Khan का ब्रेन देखिए, Salman Khan ने अपने इस फिल्म में उसी भाषा का इस्तेमाल किया और दबंग ने Salman Khan को वाकई में बॉलीवुड का दबंग खान बना दिया। वैसे इससे पहले भी Salman Khan की फिल्में बहुत ज़्यादा सुपरहिट रही हैं, लेकिन जो दबंग थी ना, वाकई कमाल की फिल्म थी। One liner dialogue, Salman Khan को पता था कि आज की तारीख में इतनी ज़्यादा भाग दौड़ लोगों के पास होती है, उनके पास टाइम ही नहीं होता है, तो उन्होंने सोचा कि शोले में जिस प्रकार के संवाद थे उसी प्रकार के संवाद, संवाद दबंग में रखे जाएं। शोले का एक संवाद था, कितने आदमी थे, कितना लोकप्रिय हुआ था, आज भी हर किसी की जुबान पर है। उसी प्रकार से Salman Khan ने दबंग सीरीज में जितने भी डायलॉग रखवाए हैं सारे वन लाइनर डायलॉग हैं। इसीलिए आज भी बूढ़े से लेकर बच्चा तक दबंग सीरीज की सारी फिल्मों को देखना पसंद करता है। सबसे पहली बात, Salman Khan की मां यानी कि डिंपल कपाड़िया, ओहो, जवानी में उन्होंने तो कहर ही ढा दिया था। इतनी कम उम्र में उन्होंने फिल्मी पर्दे पर आगाज किया था बॉबी ऋषि कपूर के साथ, और इस फिल्म में वो Salman Khan की मां बनी है, और वो भी सौतेली मां, और उनके बाप थे विनोद खन्ना। अब विनोद खन्ना के बारे में अगर मैं कुछ कहूंगा तो छोटी बात होगी, क्योंकि विनोद खन्ना के बारे में बोलने के लिए अल्फाज की कमी पड़ जाएगी, क्योंकि वो अपने समय के सुपरस्टार रह चुके हैं। और बात की जाए सोनू सूद की, सोनू सूद ने इस फिल्म में कमाल का अभिनय किया है। एक प्रकार से कह सकते हैं कि सोनू सूद की जो इमेज है, एक हीरो वाली इमेज है। उनकी पर्सनालिटी, उनका लुक, उनका बात करने का तरीका, उनका चलने का तरीका, वैसे देखा जाए तो सोनू सूद ने साउथ की फिल्मों में बहुत कहर बरपाया है अपनी खलनायकी से, इसीलिए उनको हिंदी सिनेमा में कहर बरपाने में इतना समय नहीं लगा। और सबसे बड़ी बात है जो दबंग की, वो ये है कि दबंग के गाने, Salman Khan की भौजी यानी कि मलिका, अब वो Salman Khan की भौजी नहीं रही, अब वो अर्जुन कपूर की बाहों में अटकेलिया खेल रही है। लेकिन इस फिल्म की कामयाबी में मलिका अरोड़ा का भी बहुत बड़ा नाम है।
यानी कि मलिका खान, Arbaaz Khan की बीबी, उन्होंने जो आइटम सॉन्ग किया था मुन्नी बदनाम हुई, उस समय हर रेडियो पर सुनाई देता था, हर डांस बार में सुनाई देता था, यहां तक हर डिस्को बार में सुनाई देता था। अगर कहीं छोटी पार्टी हो रही है तो वहां पर भी वो गाना सुनाई देता था और लोग डांस करना पसंद करते थे। सबसे बड़ी बात यह है कि इस फिल्म के जो वन लाइनर डायलॉग थे वो आए कहां से। अक्सर अगर आप Salman khan की फिल्मों को उठा करके देखते हैं तो उन्होंने अपनी फिल्मों में वन लाइनर डायलॉग इस्तेमाल किया है, क्योंकि Salman khan अपनी फिल्मों के लिए उतनी मेहनत नहीं करते। वो स्पष्ट रूप से बोलते हैं कि देखो भैया, अगर आपको मेरी फिल्म देखना है तो मैं ही नजर आऊंगा, सिर्फ मेरे कपड़े बदले होंगे। इसीलिए तो उनकी एक फिल्म आई थी गर्व। गर्व में उनका बोला गया ये डायलॉग, मुकदमा सबूतों और गवाहों से लड़ा जाता है, भाषणबाजियों, नौटंकी और तमाशों से नहीं। कितना फेमस हुआ था। फिर उनका एक फिल्म और आया था <laughs> मैंने प्यार किया, जिसने Salman khan को Salman khan बना दिया था। दोस्ती का मतलब होता है नो सॉरी नो thanks. <laughs> ये संवाद तो इतना ज्यादा पॉपुलर हुआ था कि कॉलेज की लड़के लड़कियों के बीच एक प्रकार से जुआ पे चढ़ गया था। जब भी कोई कुछ कहता बोलता नो सॉरी नो thanks. और Salman khan की फिल्म दबंग का जो डायलॉग है सबसे ज्यादा कौन सा फेमस हुआ था? हम तुम में इतने छेद करेंगे कि कंफ्यूज हो जाओगे कि सांस कहां से ले और पादे कहां से। अरे भैया क्या बोला था लाइन। <laughs> और फिर Salman khan की एक फिल्म का एक डायलॉग मुझे याद आ रहा है जो कि अपने आप में बेहतरीन है। अगर तुम मुझे यूं ही देखती रही तो तुम्हें मुझसे प्यार हो जाएगा, हम दिल दे चुके सनम। शायद Salman khan ने ये संवाद याद करके नहीं, पढ़ करके नहीं, दिल से बोला था। तभी तो सचमुच ऐश्वर्या राय को Salman khan से प्यार हो गया था। भले ही Salman khan और ऐश्वर्या राय की लव स्टोरी लंबे समय तक ना रही, लेकिन आज भी उनकी लव स्टोरी की परिचर्चा चारों तरफ होती है। हमें तो यह लगता है कि Salman khan ने तेरे नाम में एक डायलॉग क्या बोल दिया, वो डायलॉग उनकी जिंदगी बन गया।
सारी दुनिया प्यार में पड़ी है, सिर्फ एक मुझे ही हक नहीं है कि मैं किसी से प्यार कर सकूं, कोई मुझसे प्यार कर सके, क्यों? <laughs> यह संवाद उन्होंने बोला और आज भी इस संवाद के मतलब Salman Khan के चेहरे पर देखे जा सकते हैं। वैसे छोड़िए, हम बात करते हैं दबंग के बारे में। आखिरकार Salman Khan Dabangg 3 में ऐसा क्या करने वाले हैं जिसको लेकर के फिल्मी गलियारे में गर्म हो चुका है, चारों तरफ हलचल सी मच चुकी है। देखिए, Dabangg 3 में Salman Khan इस बार नोएडा के एक पुलिस अफसर की भूमिका निभाने वाले हैं, जो कि एक सच्ची घटना पर आधारित है और इस बात की घोषणा Arbaaz Khan पहले ही कर चुके हैं। उनका मानना है कि हम अगर किसी सच्ची घटना को उठा करके लोगों के सामने प्रस्तुत करेंगे तो दर्शक अपने आप को उससे ज्यादा रिलेट कर पाएंगे। इसीलिए उन्होंने Dabangg 3 के लिए इस रियल स्टोरी को चुना है। सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो पुलिस इंस्पेक्टर है उसने ऐसा क्या कर दिया जिसको लेकर के Arbaaz Khan film बनाना चाह रहे हैं। उस पुलिस इंस्पेक्टर ने अपने पीरियड में सिर्फ थाने में ही ड्यूटी नहीं की, वो गांव-गांव तक गया, शहर से और गांव को जोड़ दिया। बोला देखो कानून कहीं भी पहुंच सकता है, आप सिर्फ पुलिस पर भरोसा करिए। और हमें लगता है कि अगर Salman Khan उस पुलिस इंस्पेक्टर का रोल निभाएंगे तो हमारा जो पुलिस डिपार्टमेंट है वो अपने आप में गर्व करेगा, क्योंकि लोगों के बीच जो कानून से विश्वास उठ चुका है वो एक विश्वास जाग जाएगा। चलिए, ये तो रही Dabangg 3 की, लेकिन आखिरकार दबंग सीरीज में और क्या बातें हैं जो उसे इंपॉर्टेंट बनाती है, जो उसे हिट बनाती है, जो उसे ब्लॉकबस्टर बनाती है। सबसे बड़ी बात है कि जब भी दबंग सीरीज में Starcast फाइनल होती है, वो Starcast अपने आप में लाजवाब होती है। अगर Dabangg 2 की हम बात करें कि उसका खलनायक प्रकाश राज, प्रकाश राज और Salman Khan की जोड़ी हमेशा सुपरहिट रही है, चाहे वो वांटेड हो या Dabangg 2 हो, दोनों में प्रकाश राज और Salman Khan की जोड़ी को देखने के लिए दर्शकों के बीच बहुत ही ज्यादा क्रेज था। और प्रकाश राज जो है ना, उन्होंने बहुत सारे नेशनल अवार्ड जीते हैं और उनका जो है ना साउथ में ही नहीं बल्कि हमारे हिंदी सिनेमा पर भी दबदबा है। उनका अभिनय कमाल का है, उनका प्रेजेंस ऑफ माइंड कमाल का है।
वो अभिनय नहीं करते हैं। एक प्रकार से प्रकाश राज को ये देखा जा सकता है कि वो अभिनय में अपने जीवन को डाल देते हैं। वैसे प्रकाश राज का जीवन बहुत अच्छा तो नहीं है, लेकिन उन्होंने अभिनय के लिए बहुत कुछ किया है। वो कहते हैं कि एक्टिंग क्या किया जाए यार, उस रोल को जीना शुरू कर दो, अभिनय अपने आप आ जाता है। वैसे मैं भी प्रकाश राज का बहुत बड़ा फैन हूं। आखिरकार Salman Khan लोगों के बीच इतना ज्यादा पॉपुलर क्यों है? उसका सबसे बड़ा कारण जाता है Salman Khan की वेशभूषा। Salman Khan ने अपने फिल्मों में ऐसी वेशभूषा हमेशा रखी है जिसे यूथ ने अपनाया है। कोई भी फिल्म उनकी उठा कर ले देख लो, उनकी जो वेशभूषा है लोगों ने उसे अपने आप अपना लिया, क्योंकि Salman Khan ने अपने आप को कभी इस प्रकार से प्रेजेंट नहीं किया फिल्मों में कि वो बहुत बड़े सुपरस्टार हैं, क्योंकि Salman Khan ने हर प्रकार के रोल अपनी फिल्मों में किए हैं। अगर उनकी एक फिल्म आई आपने आपका आपको याद होगा तो बंधन, बंधन में उन्होंने एक ऐसे युवक का रोल निभाया था जो अपनी बहन से बहुत प्यार करता है, और भारतीय समाज में भाई बहन का रिश्ता जो है ना बहुत ही पवित्र माना गया है। ऐसी फिल्में Salman Khan करते हैं। फिर Salman Khan ने एक और फिल्म कर ली, बॉडीगार्ड, और बॉडीगार्ड ने तो लोगों के बीच Salman Khan को ऐसे प्रस्तुत किया कि पूछो ही मत। Salman Khan की और फिल्मों में बात करने से अच्छा है कि हम दबंग के बारे में बात करें। दबंग फिल्म, दबंग फिल्म में Salman Khan ने अपने सिर्फ बॉडी का यूज नहीं किया है, बल्कि अपने दिमाग का भी यूज किया है। तभी तो संवाद बोलने के समय उन्होंने उस क्षेत्र की जो क्षेत्रीय भाषा है उसे बहुत ही अच्छे से प्रस्तुत किया है, अपनी चाल में, अपने बोलने में, अपने पहनावे में। अगर Salman Khan घर पर होते हैं तो वैसे ही कल्चर में जीने की कोशिश किया है उन्होंने, जिस प्रकार से रायबरेली का जो लालगंज है वहां के लोग रहते हैं। और सबसे बड़ी बात है कि हमारे विनोद खन्ना साहब, उनको तो कोई भी रोल दे दो भाई, अल्टीमेट करते हैं। और उनकी पत्नी का रोल निभाने वाली डिंपल कपाड़िया कमाल की है। लेकिन सबसे बड़ा प्रश्न यह आता है कि Salman Khan को दबंग के रूप में क्यों पेश किया गया?
बॉलीवुड जो है ना, बहुत ही चालाक है, उसको अच्छी तरह से पता है कि कब किसको किस रूप में प्रस्तुत करना चाहिए। जैसा कि सभी जानते हैं कि Salman Khan बहुत सारे केसेस में लिप्त थे और उनकी इमेज एक दबंग के रूप में हो चुकी थी। वो ऐश्वर्या को लेकर के चाहे हो, चाहे और भी किसी किसी कारणों से होकर के। वैसे मैं Salman Khan के उन जीवन के बारे में बात नहीं करना चाहता हूं जो Salman Khan को Salman Khan नहीं बल्कि एक गुंडा बनाती है, क्योंकि हर इंसान में कोई ना कोई कमियां तो होती ही है, कोई भी इंसान पूर्ण नहीं होता है। मैं इसलिए कहना चाहता हूं कि Salman Khan सलीम खान साहब के बेटे हैं और सलीम खान साहब सिर्फ एक राइटर हैं। Salman Khan ने अपने बाप की बादशाहत को बरकरार करने के लिए इतनी मेहनत की, क्योंकि एक स्क्रिप्ट राइटर की इमेज उतनी बड़ी नहीं होती है, क्योंकि हमारे देश में कवि बहुत बड़े बड़े पैदा हुए लेकिन वो कभी धनवान नहीं हुए। चाहे किसी भी कवि को उठाकर देख लो। सबसे बड़ा उदाहरण तो मैं देता हूं बाबा नागार्जुन का। वो इतने बड़े कवि थे लेकिन उनके, कभी उनके पास पैसे नहीं थे। उसी प्रकार से मैं सलीम साहब को भी देखता हूं, उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी फिल्में लिखी लेकिन वो कभी इतने धनवान नहीं हुए। इसीलिए उनके बेटों ने इतनी मेहनत की, इतनी मेहनत की कि कुछ कहने की बात नहीं है। इसीलिए आज भी Salman Khan अपनी कमाई का 10% हिस्सा ही अपने पास रखते हैं, बाकी 90% हिस्सा वो लोगों में दान कर देते हैं। अगर आज भी आप मुंबई जाइए तो आप देखेंगे कि सलीम साहब जो लोग बीमार हैं ना, उनके इलाज करवाने के लिए पैसे देते हैं। अगर आप में से किसी को भी जरूरत हो तो जरूर Salman Khan के बंगले पर जाइए, आपको वहां उनकी मदद मिलेगी जरूर। आखिर मैं बात कर रहा था कि Salman Khan को दबंग खान क्यों बनाया गया। उसके पीछे सबसे बड़ी वजह थी कि Salman Khan के अलावा भी और भी खान थे, जैसे कि शाहरुख खान साहब। शाहरुख खान उधर रोमांस में अपना जलवा बिखेर रहे थे और उधर सैफ अली खान, सैफ अली खान का करियर एक प्रकार से खत्म हो चुका था। और आमिर खान साहब वो जो थे वो अपनी चुनिंदा फिल्मों को लेकर ही व्यस्त थे। तो अब बच रहा था कि इंडस्ट्री में ऐसी कौन सी स्टोरियों पर कहानी बनाई जाए जिसको लेकर के दर्शक बहुत ज़्यादा उत्साहित है। खास करके सोसाइटी में जो भ्रष्टाचार व्याप्त होता है चारों तरफ, आप इंसान के पैदा होने से लेकर के मरने तक आप देखेंगे हर जगह भ्रष्टाचार भ्रष्टाचार ही आपको दिखाई देगा। जब इंसान पैदा होता है तो हॉस्पिटल में भ्रष्टाचार, जब इंसान मरता है तो उसको जलाने के लिए भ्रष्टाचार। इसीलिए Salman Khan ने फोकस किया कि हम अपनी फिल्मों के माध्यम से उस भ्रष्टाचार के खिलाफ एक भंडाफोड़ करेंगे। लेकिन Salman Khan को रॉबिन हुड की तरह क्यों दिखाया गया, यह भी एक बहुत बड़ा प्रश्न है। क्योंकि Salman Khan को अगर पूरी तरह से सिर्फ पॉजिटिव ही दिखाया जाता तो वो उतना पॉपुलर नहीं होते। उनको भी अमिताभ बच्चन की तरह एंटी हीरो के रूप में प्रस्तुत किया गया। दबंग में, वांटेड में, तेरे नाम में, ऐसी बहुत सारी फिल्में हैं Salman Khan की जिनको एंटी हीरो के रूप में प्रस्तुत कर दिया गया। और इसका सबसे बड़ा फायदा हुआ Salman Khan को। और आखिरकार Salman Khan को क्यों कहा जाता है कि भाई अगर हीरो बनना है या हीरोइन बनना है तो एक बार सल्लू मियां से मिल लो। ये हमारे जो भाईजान हैं इनको दया बहुत आती है, क्रूरता भी है इनमें, इन्होंने कई लोगों को मार भी दिया था, लेकिन वो एक संयोग कह सकते हैं। Sonakshi Sinha की बात करो तो Salman Khan ने उनका करियर एक प्रकार से बना ही दिया। सिर्फ Sonakshi Sinha का ही नहीं, Salman Khan ने ऐसे कई लोगों का भी करियर बनाया है। और अब तो Dabangg 3 के लिए उन्होंने भैया महेश मांजरेकर की बेटी को कहा है कि हम तुम्हारा करियर बनाएंगे, चिंता मत करना। और उस महेश मांजरेकर साहब इसके लिए बहुत खुश हैं। आखिरकार जो नए हीरो हैं उनका आइडियल Salman Khan क्यों है? क्योंकि हर नया हीरो ये चाहता है कि वो Salman Khan की तरह दिखाई दे पर्दे पर और असल जीवन में भी। तो अभी ज़्यादातर 2-3 एक्टर हैं जो Salman Khan को बहुत ज़्यादा फॉलो कर रहे हैं। एक है वरुण धवन और दूसरे हैं टाइगर श्रॉफ। ये दोनों एक्टर जो है ना, Salman Khan की इमेज को भुनाने पर तुले हुए हैं। इनको लगता है कि Salman Khan का दौर कुछ समय बाद खत्म हो जाएगा तो और ये कुर्सी खाली हो जाएगी। लेकिन Salman Khan साहब हैं कि वो कुर्सी खाली होने नहीं देना चाहते, वो उसी कुर्सी पर विराजमान रहेंगे, कभी भाईजान बन करके तो कभी दबंग खान बन करके, कभी तो सबकी जान बन करके। क्योंकि सबकी जान तो इसलिए बन जाएंगे उनकी जो फिल्म भारत आ रही है वो इतने अलग-अलग रूप में दिखाई देने वाले हैं कि सबको पसंद आ जाएगा, बच्चे को भी पसंद आएगा और बूढ़े को भी पसंद आएगा, क्योंकि हर उम्र के हिसाब से वो उसमें रोल निभाने जा रहे हैं।
अच्छा, आपने सुना है ये दबंग का गाना मुन्नी बदनाम हो गई, ये इतना हिट क्यों हुआ था? इसके हिट होने के पीछे दो वजह है। एक तो इस गाने की जो शब्द थे वो दो अर्थी थे और उनका अर्थ भी विद्यमान था पहले से सोसाइटी में, तो वो उसके जो शब्द थे बहुत ही कैची थे, जिन लोगों ने सुना उनकी जुबान पर थम गया। लेकिन उसका म्यूजिक भी बहुत अच्छा था। संगीत पक्ष पर भी Salman khan बहुत जोर देते हैं, खासकर उनकी फिल्मों में ये चीज हमेशा दिखाई देता है। और फिर इनकी वांटेड 2 आई थी तो उसमें करीना कपूर ने कमाल का डांस किया था, वो भी आई, छा गई। वैसे भी कपूर खानदान से Salman khan के बहुत अच्छे संबंध हैं। करिश्मा कपूर ने तो आज ही इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट शेयर की है Salman khan के साथ, और करिश्मा कपूर तो कई बार कह चुकी हैं कि करीना कपूर मेरे उतने करीब नहीं हैं जितने कि Salman khan. आइए बात करते हैं Salman khan की Dabangg 3 के बारे में। Dabangg 3 की शूटिंग अप्रैल 2019 से शुरू होने वाली है और इस फिल्म में यह दिखाया जाएगा कि Salman khan यानी कि चुलबुल पांडे की पर्सनालिटी ऐसी क्यों है, और इस फिल्म की कहानी जो है वो चुलबुल पांडे के फ्लैशबैक जीवन पर आधारित होगी कि चुलबुल पांडे ऐसी हरकतें क्यों करता है, उसका व्यक्तित्व ऐसा क्यों है, उस व्यक्तित्व के बारे में बहुत सारी जानकारियां होंगी। और ये तो मैं बता ही चुका हूं कि इसकी कहानी जो है वो सच्ची घटना पर आधारित है। वैसे भी Salman khan को कोई फर्क नहीं पड़ता है कि फिल्म की कहानी क्या है, क्योंकि Salman khan के दर्शक जो हैं वो सिर्फ Salman khan को ही देखना चाहते हैं। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। आप हमें कमेंट करके ये बताइए कि Dabangg 3 बॉक्स ऑफिस पर कितने करोड़ का बिजनेस करेगी, और हां, हमें यह भी बताइए कि आपको Salman khan की किन-किन फिल्मों का इंतजार है, और आप हमें कमेंट करके यह भी बताइए कि हम आप लोगों के लिए अगली वीडियो में किस फिल्म के बारे में आपको बताएं। धन्यवाद।